Hello everyone, welcome back to our channel future study. इसमें BA program semester first के स्टूडेंट्स है, जो आपका Discipline Subject है Political Science, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। राजनीतिक सिद्धांत का परिचय। और ये जो हमारी क्लासेस है ये क्लासेस 8 है। इससे पहले हमने बाकी की 7 क्लासेस करा चुके हैं, वो सभी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लासेस है। आप सब उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। ये क्लासेस हमारी 8 है, ठीक है। तो चलिए हम इसमें आपको किस क्वेश्चन का आंसर बताने चाह रहे हैं ये देख लीजिए। इसमें जो यूनिट सेकंड है इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर आपको बताएंगे। तो आपके सामने क्वेश्चन दिख रहा है, क्वेश्चन देखिए, न्याय की परिभाषा, अर्थ एवं प्रकार। क्वेश्चन 8 यहाँ लिखा है, देखिए न्याय की परिभाषा दीजिए, न्याय के विभिन्न रूपों की विवेचना कीजिए, न्याय से आप क्या समझते हैं, न्याय के विभिन्न आयामों की विवेचना कीजिए। तो एक चीज़ याद रखिएगा, अगर आपके पेपर में प्रकार पूछे या रूप पूछे या आपसे आयाम पूछे, तीनों एक ही चीज़ होते हैं, तीनों में आपको सेम आंसर लिखना है। प्रकार, रूप, आयाम तीनों एक ही वर्ड होते हैं, ठीक है। तो और इसके परिभाषा देखते हैं, यहाँ से स्टार्ट है आपका क्वेश्चन का आंसर। आज की संगठित व्यवस्था का आधार कानून है और कानून का उद्देश्य न्याय की स्थापना है। न्याय के बिना कानून की कल्पना नहीं की जा सकती। तो आपको पता है कि जो न्याय के जरिए आपको कानून के अकॉर्डिंग ही आपको न्याय प्राप्त होती है। अगर न्याय चाहते हैं तो उसके लिए कानून जरूरी है। अगर कानून आपके जीवन में नहीं होगा तो आपको जो न्याय प्राप्ति नहीं होगी। तो ये एक राइटर है यहाँ, तो इनका अनुसार देखिए, यदि राज्य में न्याय का दीपक बुझ जाए तो अंधेरा कितना घना होगा इसकी कल्पना नहीं कर सकते। अगर आप में न्याय का जो दीपक, न्याय व्यवस्था जो खत्म हो जाए तो अंधेरा कितना घना होगा इसकी कोई भी कल्पना नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये तो समझ में आया कि आपको न्याय क्या होता है। अब देखिए, तो यहाँ से आपका जो न्याय का अर्थ है परिभाषा स्टार्ट है। तो देखिए, न्याय शब्द अंग्रेजी अनुवाद जस्टिस शब्द लैटिन भाषा के जस से बना है, जिसका अर्थ है बांधना या तोड़ना। इस प्रकार न्याय का व्यवस्था से स्वाभाविक संबंध है। तो जो पता है इसकी जो अनुवाद है आपको जस्टिस से बना है और जिसका मतलब क्या होता है, जो बांधना या जोड़ना। और इस प्रकार इस व्यवस्था को ना स्वाभाविक रूप से अतः हम कह सकते हैं कि न्याय व्यवस्था का नाम है जो व्यक्ति, समुदाय तथा समूहों को एक सूत्र में बांधती है। जो न्याय व्यवस्था क्या है, जो समुदाय होते हैं, समूह होते हैं, उन सबको एक जगह मतलब एक सूत्र में जो बांधती है। किसी भी व्यवस्था को बनाए रखना ही न्याय है, क्योंकि कोई भी व्यवस्था किन्हीं तत्वों को एक दूसरे के साथ जोड़ने के बाद ही बनती है अतः पनपती है। अगर आप एक दूसरे को अपने साथ जोड़ेंगे तो जब ही आपको न्याय की उत्पत्ति होगी और न्याय प्राप्त होगा। और ये देखिए मील के अनुसार, जो एक राइटर है इनके अनुसार देखिए इसकी परिभाषा, न्याय उन नैतिक नियमों का नाम है जो मानव कल्याण की धारणाओं से संबंधित है तथा इसलिए जीवन के पथ प्रदर्शन के लिए किसी भी नियम से अधिक महत्वपूर्ण है। तो जो न्याय क्या है, जो नैतिक नियम होते हैं उन सबसे जो जरूरी है और ये मानव कल्याण की जो धारणाओं से संबंध है, इसका जो संबंध है वो मानव के जो जीवन है ना उसके जो नियम से अधिक महत्वपूर्ण है।
तो ये तो आपको समझ में आ गया जो न्याय की अर्थ और न्याय की जो परिभाषा क्या है राइटर के अकॉर्डिंग। अब यहाँ देखिए जो न्याय की धारणा के विभिन्न रूप या आयाम या प्रकार आपसे पूछे तो जो निम्नलिखित होते हैं, तो यहाँ पॉइंट के अंदर लिखे हैं, इसके अंदर फर्स्ट पॉइंट आपका नैतिक न्याय। परंपरागत रूप में न्याय की धारणा को नैतिक रूप में भी अपनाया जाता है। नैतिक न्याय इस धारणा पर आधारित है कि विश्व में कुछ स्वयं व्यापक, अपरिवर्तनीय तथा अंतिम प्राकृतिक नियम है। तो जो परंपरागत रूप से जो न्याय होती है उसमें क्या होता है, जो नैतिक धारणाएं होती है उसके जो विश्वास को लिया जाता है, जो बीच में कुछ स्वयं व्यापक परिवर्तन होते हैं उन सभी के जो प्राकृतिक नियम होते हैं उन सभी के जो परिणाम को देखा जाता है, जो कि व्यक्तियों के आपसी संबंधों को ठीक प्रकार से संचालित करते हैं और जो व्यक्ति होते हैं आपस में जो संबंध बनाते हैं उसको संचालित करते हैं। इस प्रकृति नियम और प्राकृतिक अधिकारों पर आधारित जीवन व्यतीत करना ही नैतिक न्याय। और जो प्रकृति के हिसाब से जो अधिकार आपको प्राप्त होते हैं उसके आधार पर जो आप जीवन व्यतीत करते हैं ना, वही आपका नैतिक न्याय होता है। जब हमारा आचरण इन नियमों के अनुसार होता है तब वह नैतिक न्याय की आवश्यकता है। जब हमारा आचरण इसके विपरीत होता है तब वह नैतिक न्याय के विरुद्ध होता है। अगर आप प्रकृति में रह के अपने जो नैतिक न्याय के अकॉर्डिंग कार्य करते हैं तो नैतिक न्याय, और अगर उसके विरुद्ध में कार्य करेंगे तो उसके विपरीत में तो वो इसका विरोध किया जाता है, जो आपका नैतिक न्याय है। एंड आपका सेकंड पॉइंट है कानूनी न्याय, जो कानून के जरिए जो न्याय प्राप्त होता है। राज्य के उद्देश्य में न्याय को बहुत अधिक महत्व दिया गया और कानून भाषा में समस्त कानूनी व्यवस्था को न्याय व्यवस्था कहा जाता है। जो भी कानून की दृष्टि से जो भी व्यवस्था की जाती है उन सभी को जो कानून की दृष्टि में जो न्याय व्यवस्था किया जाता है कानूनी कानूनी न्याय में वे सभी नियम और कानून व्यवहार शामिल है जिसके अनुसरण किया जाना चाहिए और उसमें नियम कानून शामिल होते हैं कानून व्यवस्था में। इस प्रकार कानून न्याय की धारणा दो अर्थों में प्रयोग की जा सकती है। इसको दो अर्थों में बांटा गया है। फर्स्ट है आपका, तो जो आपका फर्स्ट पॉइंट का मतलब यही है कि जो सरकार द्वारा जो कानून जो नियम बनाए जाते हैं उसके द्वारा ही कानून का निर्माण होना चाहिए। सेकंड पॉइंट है कानून को लागू करना अर्थात बनाए गए कानूनों को नियोजित ढंग से लागू किया जाना चाहिए। जो भी आप कानून बनाते हैं, जो भी नियम कानून, उसको एक नियोजित एक सही तरीके से जो लागू किया जाना चाहिए। कानूनों को नियोजित ढंग से लागू करने का आश्रय है कि जिन व्यक्तियों के कानून का उल्लंघन किया है उन्हें दंडित करने में किसी भी प्रकार का पक्षपात नहीं किया जाना चाहिए। अगर कोई भी कानून के विरुद्ध कार्य करता है, कोई भी उसका उसे तो उसको विरुद्ध में उसके कार्रवाई करनी चाहिए, उसको दंड देना चाहिए, ठीक है। सेकंड पॉइंट है आपका जो राजनीतिक न्याय, तो इसमें देखिए क्या है, राज्य व्यवस्था का प्रभाव समाज के सभी व्यक्तियों के पर पक्ष या परोक्ष रूप से पड़ता है, अतः सभी व्यक्तियों को ऐसे अवसर प्राप्त होना चाहिए कि वो लगभग समान रूप से राज्य व्यवस्था को प्रभावित कर सके और राजनीतिक शक्तियों का प्रयोग इस ढंग से किया जाना चाहिए कि सभी व्यक्तियों को लाभ प्राप्त हो। तो जो राजनीतिक व्यवस्था में ये होता है ना, जो सभी व्यक्ति होते हैं वो दो तरीके से होते हैं, एक पक्षिक और एक आपत्तिक तरीके से प्रभाव पड़ता है व्यक्तियों पर। लेकिन जो सभी व्यक्ति व्यक्तियों को ना अवसर प्राप्त होना चाहिए और उन्हें सभी रूप में अपने सम्मान के लिए अपना प्रभाव दिखाना चाहिए। जो राजनीतिक शक्तियाँ होती है ना, सभी उसका प्रयोग कर सकते हैं अपने व्यक्तित्व के विकास के लिए, अपने व्यक्तित्व के लाभ के लिए।
यही राजनीतिक न्याय है और इसकी प्राप्ति स्वाभाविक रूप से एक प्रजातांत्रिक व्यवस्था के अंतर्गत की जा सकती है। और इसी को जो न्याय कहते हैं और इसकी जो कल्पना कब की जा सकती है, जो प्रजातंत्र सरकार होगी ना उसके अकॉर्डिंग की जाएगी जिसमें जनता का राज हो। प्रजातांत्रिक व्यवस्था के साथ साथ राजनीतिक न्याय की प्राप्ति का कुछ अन्य साधन है और इसके साथ कुछ अन्य साधन भी है, जैसे कि व्यावसायिक मताधिकार। आपको पता है इसके जरिए आप वोट दे सकते हैं, अपने नेता को चुन सकते हैं। सभी व्यक्तियों के लिए विचार, भाषण, सम्मेलन और संगठन आदि की नागरिक स्वतंत्रता। तो आपको पता है कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता, अपने भाषण देने की स्वतंत्रता, सभा सम्मेलन में जाने की स्वतंत्रता होती है, जो प्रेस की स्वतंत्रता होती है, न्यायपालिका की स्वतंत्रता होती है, बिना किसी भेदभाव के व्यक्तियों को संवैधानिक पद प्राप्त होना आदि। तो ये सभी के द्वारा जो आपका न्याय होता है राजनीतिक न्याय में। राजनीतिक न्याय की धारणा में यह बात निहित है कि राजनीतिक में कोई कुलीन वर्ग अथवा विशेषाधिकार प्राप्त वर्ग नहीं होगा। तो जो इसमें होता है कुछ विशेषाधिकार, जैसे कि आपको मंत्री के बेटे को दिया जाता है कुछ अधिकार, तो इस टाइप से कोई भी व्यवस्था नहीं की जाएगी कि कोई किसी को विशेषाधिकार प्राप्त नहीं हो। सभी व्यक्ति जो राजनीतिक दृष्टि से सम्मान है, सबको सम्मान अधिकार मिलना चाहिए। फोर जो आपका फोर पॉइंट है सामाजिक न्याय, तो इसमें देखिए क्या बताया गया है। सामाजिक न्याय का आश्रय है, आश्रय यह है कि नागरिक नागरिक के बीच में सामाजिक स्थिति के आधार पर किसी प्रकार का भेद ना माना जाए और प्रत्येक व्यक्ति को आत्मविश्वास के पूर्ण अवसर प्राप्त हो। तो जो सामाजिक न्याय में जो नागरिक होते हैं ना, लोगों के बीच में लोगों की किसी भी प्रकार के जो भेदभाव ना प्राप्त हो, अब सबको अपने आत्म विकास के लिए ना पूर्ण अवसर प्राप्त होना चाहिए। सामाजिक न्याय की धारणा में ये बात निहित है कि अच्छे जीवन के लिए व्यक्ति को आवश्यक परिस्थितियाँ प्राप्त होनी चाहिए और एक अच्छा जीवन यापन करने के लिए ना जो व्यक्ति को ना अपनी अच्छी अच्छी जो कहते हैं परिस्थितियाँ आपको प्राप्त होनी चाहिए। इस संदर्भ में समाज की राजनीतिक सत्ता से यह आशा की जाती है कि वे अपने विधायक तथा प्रशासनिक कार्यक्रमों द्वारा एक ऐसे समाज की स्थापना करें जो समानता पर आधारित हो और जो राजनीतिक व्यवस्था जो निर्धारण करते हैं उनके कार्यक्रम को जो प्रशासन करते हैं उनको एक ऐसे समाज की जो कल्पना की जानी चाहिए जिसमें सभी व्यक्ति सम्मान होने चाहिए और सबके साथ जो सामाजिक दृष्टि से सम्मान व्यवहार किया जाए, सबको जो समानता का आधार आधारित होना चाहिए। वर्तमान समय समय में सामाजिक न्याय पर विचार बहुत अधिक लोकप्रिय है और जो अभी के समय में सामाजिक न्याय का जो विचार है बहुत ज़्यादा लोकप्रिय, सभी को अपने समाज में अपने अवसरों को प्राप्त करने, अपने जो भी अपने विकास करने की सुविधाएं प्राप्त होनी चाहिए। जो आपका फिफ्थ पॉइंट है आर्थिक न्याय। आर्थिक न्याय सामाजिक न्याय का एक अंग है। कुछ लोग आर्थिक न्याय का तात्पर्य पूर्ण आर्थिक समानता से लेते हैं, किंतु वास्तव में इस प्रकार की स्थिति व्यवहार के अंतर्गत किसी भी रूप में संभव संभव नहीं है। तो जो आर्थिक न्याय क्या एक सामाजिक न्याय का ही अंग होता है, लेकिन लोग इसको क्या कहते हैं, जो अपनी आर्थिक समानता है ना उससे इसका जो तात्पर्य लगाते हैं, लेकिन इस प्रकार की जो स्थिति नहीं है, जो आपके व्यवहार की स्थिति है ना उसके अंदर ये संभव नहीं है। आर्थिक न्याय का तात्पर्य है कि संपत्ति संबंधित भेद इतना अधिक नहीं होना चाहिए कि धन संपदा के आधार पर व्यक्ति व्यक्ति के बीच विभेद की कोई दीवार खड़ी हो जाए। तो जो आर्थिक न्याय है इसके मतलब ये बताया जाए, जो संपत्ति के आधार पर किसी के साथ इतना भी भेदभाव नहीं करना चाहिए कि किसी की स्थिति तो अच्छी खासी बन जाए और किसी की एकदम नीचे गिर जाए, जिससे उसका अपना जीवन यापन भी ना कर सके। और कुछ धनी व्यक्तियों द्वारा अन्य व्यक्तियों के श्रम का शोषण किया जाए, और जो धनी व्यक्ति होते हैं, जो गरीब व्यक्ति होते हैं, उनके श्रम का शोषण भी किया जाता है, उसके जीवन पर अनुचित अधिकार स्थापित कर दिए जाते हैं और कुछ गलत अधिकार होते हैं स्थापित कर दिए जाते हैं। उसमें यह बात भी निहित है कि पहले समाज में सभी व्यक्तियों की अनिवार्य आवश्यकता पूरी हो, होनी चाहिए। तो जो सामाजिक न्याय में जो समाज में सभी व्यक्तियों के ना जो आर्थिक जरूरतें पूरी होनी चाहिए, उनकी जो जरूरत की चीज़ें उनको सभी को प्राप्त होना चाहिए। उसके बाद उन्हें व्यक्तियों द्वारा आरामदायक आवश्यकता या विलासिता की आवश्यकताओं को पूरा किया जा, जा सकता है। और जो भी उनके आरामदायक की चीज़ें होती हैं उनके लिए उनकी ज़रूरी चीज़ों को प्राप्त किया जाना चाहिए और पूरा किया जाना चाहिए। आर्थिक न्याय के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए व्यक्तिगत संपत्ति के अधिकार को सीमित किया जाना आवश्यक है। और जो व्यक्तिगत संपत्ति होती है उनको सीमित करना चाहिए, सीमित मात्रा में सबको संपत्ति के जो अधिकार प्राप्त होने चाहिए कि सब अपना विकास कर सकते हैं, संपत्ति रख सकते हैं अपने, और किसी का शोषण नहीं कर सकते, गरीबों का शोषण ना कर, सब अपनी योग्यता के अनुसार आर्थिक जीवन यापन कर सकते हैं, व्यापार कर सकते हैं। तो यही सब आपको पॉइंट इसमें बना के लिखना है कि जो आर्थिक न्याय, सबसे पहले तो आपको ये हेडिंग याद रखना है, जैसे कि आर्थिक न्याय हो, हो गया आपका, सामाजिक न्याय हो गया, एंड राजनीतिक न्याय और कानूनी न्याय, एंड आपका ये है नैतिक न्याय। ये पांच पॉइंट आपको याद रखेंगे ना तो हेडिंग डाल के पांचों को एक्सप्लेन कर दीजिएगा, अच्छे नंबरों से आपको अच्छे नंबर मिल जाएंगे इसी टाइप से। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। इससे पहले कि बाकी की क्लासेस सभी सेवन देख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट। ये क्लास एट है, इसके बाद क्लास नाइन आएगी बहुत ही जल्द। तो वीडियो को शेयर कीजिए। Thank.